हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग। मेरा नाम nabeel है। आपने मांगा था iOS thirteen dot six dot one का एक फॉलो वीडियो, तो आज का हमारा वीडियो जो है iOS thirteen dot six dot one का फॉलो वीडियो है। इसी के साथ दोस्तों iOS fourteen beta four का भी एक फॉलो वीडियो जो है इसी के अंदर मैं इंक्लूड कर रहा हूं, यानी कि उसका एक्सपीरियंस जो इतने दिन के बाद का है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं iOS thirteen dot six dot one के बारे में। यहाँ पे जो मेरा फ़ोन है मेरे हाथ में, ये iPhone S E है, इस पर मैंने केस लगाया हुआ है इसलिए शायद आप पहचान नहीं पा रहे होंगे, iPhone S E two thousand twenty. और काफ़ी जो है बेहतरीन बोल सकता हूँ मैं, इसमें battery life में इंप्रूवमेंट हुआ है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है iOS thirteen dot six dot one की। सारे आईफोन्स जो भी iOS thirteen dot six dot one के ऊपर चल रहे हैं उन पे बेहतरीन battery life मिल रही है। और ये चीज़ मुझे मेरे बहुत सारे जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जो हमारे यूट्यूब फैमिली के मेंबर्स हैं, जो दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो करते हैं जैसे Instagram वगैरह, उन्होंने बताया है। और सारे एप्लीकेशन जो है ये बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं। और जो एप्पल ने प्रॉमिस किया था इस अपडेट के रिलीज नोट्स के अंदर कि आपका हीटिंग इशू जो है वो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा, तो डेफिनेटली यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर जो हीटिंग इशू है वो कम्प्लीटली सॉल्व हो गया है। और क्योंकि दोस्तों हीटिंग इशू सॉल्व हो गया है, जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि हीट अगर होगा फ़ोन तो आपकी बैटरी भी जल्दी गिरेगी और बैटरी हेल्थ भी जल्दी गिरेगी, तो यहाँ पे battery life में भी काफ़ी जो है सुधार देखने को मिलता है। आप जानते ही है कि कितना ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं मेरे फ़ोन्स। और ये जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हो battery life का, ये iPhone टेन are का है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितनी देर क्या चीज़ इस्तेमाल हुई है। ये फ़ोन मेरे घर में इस्तेमाल होता है इसलिए यहाँ पे पबजी नहीं है, अदरवाइज़ आप सारी चीज़ें देख सकते हो कि सोशल मीडिया, कैमरा वगैरह का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। और कैमरा का इतना जनरली इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन हमारे घर वालों को थोड़ी आदत है वीडियो शूटिंग की, फोटोग्राफी की, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कैमरा का भी इस्तेमाल हुआ है। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि battery life जो है काफ़ी अच्छी मिली है इसके अंदर। अगर यहाँ पे लास्ट टेन डेज़ का जो स्क्रीन ऑन टाइम है एवरेज का, वो भी देख सकते हो iPhone टेन are का, जो कि तकरीबन साढ़े दस घंटे का है, जो कि कम नहीं है। ये बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप यूज़ करें हो इतना तो आपको पता होगा कि कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए battery life. और इस वाले अपडेट ने battery life रिलेटेड प्रॉब्लम जो है उसको काफ़ी हद तक सॉल्व कर दिया है, यानी कि मैं तो बोलूँगा नाइन्टी परसेंट जो है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अगेन स्क्रीन टाइम का भी यहाँ पे देख सकते हैं आप दोस्तों कि साढ़े नौ घंटे का जो है डेली स्क्रीन टाइम है। तो यहाँ पे अगेन मैं बोलना चाहूँगा कि इतना ज़्यादा अगर आप यूज़ करते हो तो battery life की अहमियत जो है आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा होगी। इसलिए यहाँ पे एप्पल ने ये वाला अपडेट रिलीज़ किया है जिसको इंस्टॉल करना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। iOS thirteen dot six dot one ये जो अपडेट आया था दोस्तों, ये बहुत ही छोटा अपडेट था और जिसके लिए आपने बहुत लोगों से सुना भी होगा या किसी की ऐसी राय हो सकती है, आपकी भी ऐसी राय हो सकती है कि यार इतने छोटे अपडेट के अंदर हमको क्या अच्छा देखने मिल सकता है, इसमें क्या फिक्स हो सकता है। तो जैसे यहाँ पे रिलीज नोट्स है वो चीज़ जो है कंप्लीट यहाँ पे एप्पल ने किया है कि जो भी प्रॉब्लम था इसके अंदर, ख़ास तौर पे जो ग्रीन टिंट का इशू था, आप देखिए मेरे किसी iPhone में नहीं था लेकिन कुछ लोग फेस कर रहे थे और वो ओवर हीटिंग की वजह से, थर्मल मैनेजमेंट में प्रॉब्लम की वजह से हो रहा था, इसको यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है। बाकी एक्सपोजर नोटिफिकेशन वगैरह आपके कुछ काम का नहीं है, लेकिन ये चीज़ यहाँ पे फिक्स करना जो है बहुत अच्छी बात है। अगेन यहाँ पे दोस्तों हम लोग iPhone स्टोरेज में आ जाते हैं, क्योंकि ये भी काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम होती है कि स्टोरेज जो है उसके अंदर कोई बग तो नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अदर्स का जो डेटा है वो two point two six G B है, ज़्यादा ऑक्यूपाइड नहीं है। यहाँ पे सिक्सटी फोर जी बी का iphone है और आपके पास जितने एप्लीकेशन वगैरह होंगे तो अदर्स का डेटा उस हिसाब से फ्लक्चुएट होता है, लेकिन काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे डेटा मैनेजमेंट एप्पल ने इस वाले अपडेट में किया है। तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, आप आराम से जाके जो है ये वाला अपडेट कर सकते हो। और नेटवर्क रिसेप्शन, वाईफाई कनेक्टिविटी सारी चीज़ें अच्छी है। अभी यहाँ पे जहाँ पे मैं अभी बैठा हूँ करेंटली, यहाँ पे एयरटेल का नेटवर्क जो है इतना स्ट्रॉन्ग नहीं आता, जियो का ठीक ठाक आ जाता है लेकिन एयरटेल का इतना नहीं आता। लेकिन मैं आपको कंफर्म बोल सकता हूँ कि पहले से वाईफाई का परफॉर्मेंस और ब्लूटूथ का परफॉर्मेंस सारी चीज़ों में आपको स्टेबिलिटी देखने मिलेगी इस वाले अपडेट के अंदर। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक ये अपडेट नहीं किया है तो जाइए आपके फ़ोन के जनरल के अंदर सॉफ्टवेयर अपडेट में यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट अवेलेबल नज़र आएगा। अगर आप iOS thirteen dot six पे हो या उससे पुराने वाले पे हो तो आपको यहाँ पे ये अपडेट मिलेगा, जो कि आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेना चाहिए। यही मेरी राय आपके लिए होगी। ये इंस्टॉल करने के बाद अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आता है तो वो कैसे सॉल्व कर सकते हैं आप वो वीडियो के आखिर में बताता हूँ, क्योंकि iOS fourteen के प्रॉब्लम भी आप वैसे ही सॉल्व कर सकते हो। गाइस अभी इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं iOS fourteen के बेटा फोर के ऊपर। यहाँ पे मैं अगेन आपको लेके जाता हूँ सेटिंग्स में, जनरल में और अबाउट फ़ोन के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि iOS fourteen का ये बेटा फोर है, डेवलपर बेटा फोर बोल दीजिए या फिर पब्लिक बेटा, दोनों एग्जैक्टली सेम सॉफ्टवेयर वर्जन है। यहाँ पे आप टैप करके जो है इस तरीके से इसका बिल्ड नंबर भी चेकआउट कर सकते हैं। इस वाले अपडेट की अगर बात करें जो कि iOS fourteen का बेटा फोर है, तो ये अपडेट जो है बहुत सारे मामलों में काफ़ी स्टेबल है और बहुत सारे मामलों में जो है ये काफ़ी अनस्टेबल है। किस में स्टेबल है वो सबसे पहले आपको बताता हूँ। battery life मुझे काफ़ी अच्छी इसके अंदर देखने मिल रही है। हम लोग जाते हैं सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग्स के अंदर हम चले जाएंगे बैटरी के अंदर और बैटरी में ले जाके आपको दिखाता हूँ कि battery life जो है किस तरीके की यहाँ पे मिल रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस वाले फ़ोन का जो एवरेज स्क्रीन ऑन टाइम है that is eight hours fifty seven minutes, यानी कि नौ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम है। इसमें मैंने क्या कुछ इस्तेमाल किया वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। सोशल मीडिया का जो है काफ़ी हैवी इस्तेमाल हुआ है। इस फ़ोन के अगर डेली एवरेज स्क्रीन टाइम को आप देखेंगे तो यहाँ पे नौ घंटे ग्यारह मिनट का जो है डेली एवरेज स्क्रीन टाइम है और यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी मुझे battery life मिल रही है, क्योंकि इतनी हैवी यूज़ के साथ आपको battery life बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे जो नेटवर्क रिसेप्शन है, वाईफाई कनेक्टिविटी है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, सब मुझे जो है प्रॉपर लग रही है, इसमें इशू नहीं आ रहा है। लेकिन इस वाले अपडेट में क्योंकि ये बेटा वर्जन है, ऑब्वियस सी बात है ये स्टेबल वर्जन नहीं है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे बग्स देखने मिलते हैं। अब ये बग्स जो है इसके अंदर ये किसके अंदर आते हैं आपको वो पहले बता देता हूँ। इसके अंदर आपको जहाँ पे भी बग्स दिखेंगे वो सब जो है एप्लीकेशन से रिलेटेड देखने को मिलेंगे। जितना मेरा एक्सपीरियंस है उतना मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो विजिट्स है जिसके अंदर कुछ विजिट्स के अंदर आपको छोटे मोटे बग्स जो है वो देखने मिलेंगे, कुछ विजिट्स जो आपको नज़र नहीं आएंगे, कुछ विजिट्स नज़र आएंगे, ये हो सकता है। तो आप सिंपली डिलीट करके रीइंस्टॉल कर सकते हो विजिट को। और जो दूसरा बग है जैसे मैंने आपको बताया एप्लीकेशन में, तो चाहे आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करो, चाहे आप Instagram इस्तेमाल करो, चाहे आप यूट्यूब इस्तेमाल करो, इसमें हर चीज़ में आपको छोटे मोटे बग्स नज़र आएंगे। व्हाट्सएप के अंदर आज मैंने जो बग फेस किया वो भी आपको बताता हूँ। व्हाट्सएप के अंदर किसी ने अगर मुझे ऑडियो सेंड किया है तो यहाँ पे जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है वो ऑन रहता है, यानी कि जब ऑडियो आप प्ले करते हो तो लाउड स्पीकर पे प्ले होने की जगह वो ईयरपीस में प्ले होता है। Instagram के अंदर भी जो है काफ़ी हद तक मुझे बग्स देखने को मिले। अगर मैं किसी की स्टोरी प्ले करता हूँ और स्टोरी के एंड पे जब जाता हूँ तो लास्ट स्टोरी देखने के बाद Instagram ऑटोमेटिकली क्रैश होता है। ये जो है एप्लीकेशन से रिलेटेड एक दूसरा बग मुझे यहाँ पे देखने मिला। इस तरीके के सिमिलर बग्स आपको जो है बहुत सारे एप्लीकेशन में देखने मिलेंगे, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ बैंकिंग एप्लीकेशन जो है इसमें मुझे बग्स देखने नहीं मिल रहे हैं। और बैंकिंग एप्लीकेशन जो बैंक्स मैं इस्तेमाल करता हूँ अच्छे तरीके से उसमें चल रहा है, जिसमें आता है Axis bank, H D F C bank, Union Bank of India जो कि यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, और आई सी आई सी आई बैंक का आई मोबाइल एप्लीकेशन। अभी आप में से बहुत लोग बोलेंगे कि आई मोबाइल एप्लीकेशन ऑन करने के बाद जो है यहाँ पे एक चीज़ लिख के आ जाती है जो कि है कि ये ब्राउज़र सपोर्टेड नहीं है या ब्राउज़र से रिलेटेड कोई इशू है, तो यहाँ पे वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे अलर्ट आता है, लेकिन इसमें डरने वाली क्या बात है, इस पर जो है आप टैप कर दीजिए ओके पे, और ओके पे टैप करने के बाद यहाँ पे पिन एंटर करके आप अपना एप्लीकेशन बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी इशू आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे दोस्तों दोनों ही जो वर्जन्स है iOS thirteen point six point one और iOS fourteen का beta four, इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स आप कैसे सॉल्व कर सकते हो हमेशा मैं बताता हूँ, इस वीडियो में बता देता हूँ। अगर आप ऑलरेडी जानते हैं तो वीडियो को यहाँ पे आप बंद करके जा सकते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। iOS fourteen हो या iOS thirteen हो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एप्लीकेशन अपडेट्स। और iOS fourteen में ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप ऐप स्टोर को ओपन कर लो और यहाँ पे अपने प्रोफाइल पिक्चर पे जो है टैप कर लो। यहाँ से आपको स्वाइप डाउन करना है। स्वाइप डाउन करने के बाद यहाँ पे जितने एप्लीकेशन जो है उसके अपडेट्स आएंगे सब आपको यहाँ पे नजर आएंगे और आपको अपडेट ऑल करते रहना है। अभी आप देख सकते हैं सारे एप्लीकेशन मेरे फ़ोन के अंदर अपडेटेड है, एक भी एप्लीकेशन जो है उसका पुराना वर्जन नहीं चल रहा है, इसलिए मुझे काफ़ी हद तक जो है स्टेबिलिटी देखने मिलती है इसके अंदर। तो अभी मैं आपको बता देता हूं कि आपको अगर प्रॉब्लम आ रही है इसमें से कोई भी अपडेट इंस्टॉल करने के बाद, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हो। ये चीज़ आप दोनों पे अप्लाई कर सकते हो, iOS fourteen पे, iOS thirteen के ऊपर। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके फ़ोन को जो है एक बार रीबूट करना है, हार्ड रीबूट करना है। वो कैसे आप कर सकते हो बताता हूँ, इसमें कोई भी डेटा लॉस आपको नहीं होगा। अगर आपके पास पुराना कोई भी iphone है, जैसे iPhone S E है, iPhone सिक्स एस है, सिक्स एस प्लस है, तो इसमें आप क्या कर सकते हो, आपका जो पावर बटन है और आपका जो होम बटन है उसको प्रेस करके रखिए जब तक कि आपका फ़ोन रीस्टार्ट होके उस पर यहाँ पे एप्पल लोगो नहीं आ जाता। जैसे ही एप्पल लोगो आएगा आप दोनों बटन को छोड़ दीजिए, आपका फ़ोन स्टार्ट हो जाएगा और कोई भी डेटा लॉस आपको नहीं होगा। आपके पास अगर दोस्तों iPhone सेवन, सेवन प्लस है तो यहाँ पे जो पावर बटन है और यहाँ पे जो वॉल्यूम डाउन का बटन है उसको एक साथ इस तरीके से जो है आप प्रेस करके रखिए, आपका फ़ोन जो है उसका वॉल्यूम पूरा डाउन होगा। उसके बाद फ़ोन आपका रीस्टार्ट हो जाएगा और रीस्टार्ट होने के बाद अगेन आपको यहाँ पे जब एप्पल लोगो नज़र आएगा तो आपको सिंपली क्या करना है, ये जो दोनों बटन है इसको इस तरीके से छोड़ देना, आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाएगा और आपके फ़ोन के काफ़ी सारे इश्यूज जो है इससे सॉल्व हो जाएंगे। iPhone एट या उसके बाद का आपके पास कोई भी फ़ोन है तो उसमें आप कैसे कर सकते हो, और फेस आईडी वाले फ़ोन्स के लिए भी यही तरीका है। वॉल्यूम अप दबाइए, वॉल्यूम डाउन दबाइए और ये जो की है स्लीप और वेक की, इसको होल्ड करके रखिए, ये वाला स्क्रीन आ जाएगा। आपका फ़ोन अगेन जो है वो रीस्टार्ट हो जाता है इसके बाद, और रीस्टार्ट होने के बाद जब एप्पल लोगो नज़र आएगा तो आपके फ़ोन का जो स्लीप वेक की है, साइड वाला जो बटन है, उसको आपको छोड़ देना है। आपका फ़ोन जो है स्टार्ट हो जाएगा और कोई भी डेटा लॉस हुए बिना आपका फ़ोन जो है वो ठीक हो जाएगा। इसके मैक्सिमम प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाते हैं, एक भी सेटिंग आपकी जगह से नहीं हिलती, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होता है। इतना सब करने के बाद भी अगर आपका फ़ोन अपडेट इंस्टॉल करने के बाद वैसे नहीं चल रहा है जैसे मैंने आपको बताया है, तो आप क्या कर सकते हो वो बता देता हूँ। देखिए, अगर आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है तो इससे वो सॉल्व नहीं होगा, लेकिन अगर सॉफ्टवेयर अपडेट से या सॉफ्टवेयर से कोई प्रॉब्लम आता है तो ये सारे टेक्निक्स आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग्स में जाना पड़ेगा जनरल में, जनरल में जाना पड़ेगा सबसे नीचे, और नीचे आपको नजर आता है रीसेट। अब ये रीसेट पे टैप करने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस नजर आएंगे जिसको आपको ठीक से पढ़ना है। अगर आपको सेटिंग्स से रिलेटेड कोई इशू आ रहा है, आपको लग रहा है कि बेकार बेकार में जो है मेरे फ़ोन की battery life सही नहीं चल रही, तो एक बार रीसेट ऑल सेटिंग्स कर लीजिए और पुराने हमारे कोई भी सेटिंग से रिलेटेड वीडियो देख के आपकी सेटिंग कर लीजिए, आपका डेटा लॉस नहीं होगा, सिर्फ फ़ोन की सेटिंग रीसेट हो जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है रीसेट नेटवर्क सेटिंग। अगर नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है, ब्लूटूथ बार बार डिस्कनेक्ट होता है, वाईफाई का प्रॉब्लम आता है, मोबाइल डेटा का प्रॉब्लम आता है, तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर लीजिए, कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा, सिर्फ नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगी, वाईफाई का पासवर्ड वगैरह वापस डालना पड़ेगा आपको। अगर आपके होम स्क्रीन में कोई इशू आ रहा है, लेआउट जो है सही से नहीं चल रहा, उसमें ग्लिचेस आ रहे हैं जो कि iOS fourteen में होना पॉसिबल है, तो रीसेट होम स्क्रीन लेआउट आप कर सकते हो। और इसमें से अगर कोई भी चीज़ काम नहीं करती है दोस्तों, तो यहाँ पे एक ऑप्शन है reset all content and settings. ये करने से पहले आपको आपके फ़ोन का एक बैकअप बनाना है अपने पीसी में या मैकबुक के अंदर। जब आप ये बैकअप बना लेंगे उसके बाद आप reset all content and settings करेंगे, फिर से बैकअप को करेंगे इसमें रिस्टोर, तो आपका सारा डेटा वैसा का वैसा वापस आ जाएगा और आपका फ़ोन का काफ़ी हद तक जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। क्योंकि एप्पल स्टोर में आप लेके जाएंगे तो वो लोग फ़ोन को रीसेट करके आपको देते हैं। तो सबसे पहले बैकअप बनाओ, reset all content and setting एक बार करो, तो आपका जो मैक्सिमम प्रॉब्लम्स है इससे सॉल्व हो सकते हैं। लेकिन iOS fourteen के अंदर जो कि बग्स होंगे तो वो इससे तो डायरेक्टली नहीं चले जाएंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि एप्लीकेशन वगैरह अपडेट करते रहिए तो उससे सॉल्व हो जाएंगे। तो यही था दोस्तों iOS thirteen dot six dot one as well as iOS fourteen का डेवलपर बेटा फोर या पब्लिक बेटा फोर का एक follow up वीडियो। और iOS thirteen dot six dot one जिन्होंने इंस्टॉल नहीं किया है कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा अपडेट है। चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लोगों की राय इसके बारे में पूछ सकते हो। जो लोगों ने iOS thirteen dot six dot one install किया है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि कमेंट करके दूसरे लोगों को भी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दें। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.